नमस्कार आप देख रहे हैं News24 First Express और मैं हूँ आपके साथ मानवी ठाकूर शुरुआत करते हैं आज की खास ख़बरों से 19 जून क्लब फूट पैरों में होने वाली एक जंजात असमानता है इसमें बच्चे का एक या दोनों पैर अंदर या बाहर की तरफ मुड़े होते हैं क्लब फूट की समस्या से पीडित बच्चों को चीनीद करते हुए स्वास्त भाग द्वारा उनका इलाज किया जा रहा है राश्टी बाल स्वास्त कारकरम के तहट ऐसे बच्चों का मुफ्त इलाज होता है स्वास्त परिवार कर लियान मंत्राले भारा सरकार द्वारा जून दोजार चौबिस को नेशनल क्लब फूट एवेरनेस मंद भोशित किया गया क्लब फूट एवेरनेस एंड मैनेजमेंट थीम के साथ या उद्देश है कि क्लब फूट के बच्चों के पहचान के प्रती लोगों में जागरुकता लाई जाए इसके साथ ही उनका उचित लाज, सुनिश्चित करवाना और छूटे हुए बच्चों को फालो अप करना है कलब फूट के बारे में जागरुकता लाने के लिए कारसाला तथा इलाज और प्रबंदन के लिए सिविर का आईजन करना है इस समंद में राजस्वास समित के कारपालक निर्देशक सुहर्स भगत ने अनुगरे नारान मगद मेडिकल कॉलेज सहित राज के अनमेडिकल कॉलेज अस्पताल के अधीच्छक और राष्टी बालस्वास्त कारकरम वाज डिश्टिक्ट अल्ली इंटर्वेशन सेंटर के अधिकारियों को जरूरी निर्देश दिये निर्देश में कहा कि मेडिकल कॉलेज के हड़ी डोग विभाग तथा D.I.I.C. समन्वे इस्थापित कर क्लब फूट के प्रज्जाग रुपता और इलाज के लिए सिविर का आयजन किया जाए निउस 24 फर्स्ट एक्सप्रेश से वेदराज की खास सिपोर्ट आज की खबरों में बस इतना ही देखते रहिए निउस 24 फर्स्ट एक्सप्रेश नमस्कार